दोस्तों फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ Samsung Galaxy M31s mobile में आप यहाँ पे कस्टम ringtone की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो मोबाइल में ringtone लगाने के लिए आपको चले जाना है यहाँ पे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपको ringtone का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। तो आप यहाँ पे डिसाइड कर लेंगे कि सिम वन पे आपको ringtone चेंज करना है या फिर सिम टू पे। तो मैं सिम वन पे क्लिक कर लूँगी और यहाँ पे आपको इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे सारे नोटिफिकेशन, सारे रिंगटोन्स के। तो यहाँ पे जो सिस्टम की तरफ से दिए जाते हैं वो रिंगटोन्स देखने को मिल जाते हैं। इसी तरह से आप स्क्रॉल करके नीचे देख लेंगे, आपको और भी देखने को मिल जाएंगे। जो पसंद आए वो तो ठीक है, अदरवाइज़ यहाँ पे जो प्लस का निशान है इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ट्रैक देखने को मिल जाएगा, एल्बम, आर्टिस्ट, फोल्डर। तो यहाँ पे आप जिस फोल्डर वगैरह में से लेना चाहते हैं अपना ringtone जहाँ पे आपने रखा हुआ है वहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इस टाइप से क्लिक कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने ये वाला गाना सेलेक्ट कर लिया है, ठीक है। और इसके बाद ये जो डन का ऑप्शन है आप इस पर क्लिक कर लेंगे, डन पे क्लिक कर देंगे तो आपका ये जो गाना है वो सेलेक्टेड हो चुका है ringtone के तौर पे। और इसके बाद यहाँ पे आप बैक कर देंगे। तो यहाँ पे कुछ लोगों को ये डाउट रहता है कि ringtone तो लगाया लेकिन वो बज नहीं रहा है, तो यहाँ पे आप भूल जाते हैं कि सिम वन पे लगाया है कि सिम टू पे। तो आप वही चीज़ अपना सिम टू पे भी लगा लेंगे, अगर चेंज करना है तो ठीक है, अदरवाइज़ वही आप सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। और या तो अगर आपको पता रहता है कि आपने सिम वन पे लगाया है, सिम वन पे बज रहा है तो ठीक है, और सिम वन टू पे आप यहाँ पे दूसरी सेट कर सकते हैं। तो मैंने दोनों पे यही लगा दिया सेम। और इसके बाद वॉल्यूम की बारी आ जाती है। तो ringtone का जो वॉल्यूम का जो गाना है उसका कितना वॉल्यूम होना चाहिए, तो वॉल्यूम पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप ringtone पे इस टाइप से देख लेंगे कि आपको कितना लो साउंड चाहिए, कितना हाई वॉल्यूम चाहिए। तो इस टाइप से आप यहाँ पे मैं बीच में कर लूँगी, इतना वॉल्यूम मेरे को पसंद है तो इतना कर लूँगी, इसके बाद बैक कर दूँगी, ठीक है। और इसके बाद बारी आ जाती है वाइब्रेशन की। अगर कॉलिंग के साथ आपको वाइब्रेशन भी चाहिए तो कॉल वाइब्रेशन पैटर्न पे क्लिक कर लेंगे और वाइब्रेशन किस टाइप का चाहिए वो आप यहाँ से लगा लेंगे। अलग-अलग वाइब्रेशन के टाइप आ जाते हैं यहाँ पे, तो मैं यहाँ पे बेसिक कॉल कर लूँगी, इसके बाद बैक कर दूँगी। तो वाइब्रेशन अगर हटानी है तो यहाँ से आप वाइब्रेशन हटा भी सकते हैं, ठीक है। तो इस टाइप से आप यहाँ पे ringtone की सेटिंग कर सकते हैं। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।